हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त Aijaz Shah. फ्रेंड्स, बात करेंगे crypto market पर और ये हमारा एक सिलसिला है जिसको जिसका नाम ही हमने crypto market report रखा है। ये वीडियोस हम डेली सुबह को दोस्तों अपलोड करते हैं जिसमें crypto से रिलेटेड न्यूज़ जो होती है वो हम आपके साथ दोस्तों शेयर करते हैं। सो I hope कि आपको ये सिलसिला ज़रूर पसंद आएगा जिसमें हम crypto की न्यूज़ ही जाहिर सी बात है शेयर करते हैं। तो ये सिलसिला आप ही के लिए है ताकि आप crypto के बारे में दोस्तों अवेयर रहें कि crypto market में क्या कुछ एक्चुअली हो रहा है। यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे bitcoin के बारे में, ethereum के बारे में, matic के बारे में और दोस्तों Shiba Inu के बारे में। तो अच्छी कुछ न्यूज़ है और कुछ बुरी न्यूज़ है। वीडियो ज़बरदस्त होगी, इंटरेस्टिंग होगी। I hope कि वीडियो ज़रूर दोस्तों आप एंड तक देखेंगे और लाइक ज़रूर कर देंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों bitcoin को देख लेते हैं तो bitcoin की प्राइस जो है वो 48,000 डॉलर की प्राइस को आज जाकर अगेन टच किया है इसने। कल 47,000 डॉलर पर था, लेकिन यह है कि कंप्लीटली हम एक बुलिश ट्रेंड कहें तो वो अभी तक मेरी नज़र में शुरू नहीं हुआ, लेकिन आने वाले वक्त में जो भी होगा वो ज़रूर मैं आपको बताऊंगा वीडियोस बनाकर। Binance की यहाँ पर प्राइस देखते हैं तो उसमें अच्छी खासी इंक्रीजमेंट हमें यहाँ पर नज़र आती है, 522 पर यहाँ पर पहुँच चुका है। सोलाना 175 पर है, लेकिन सोलाना की बात दोस्तों ये है कि सोलाना में एक्चुअली इंक्रीज बहुत आई थी, मतलब इसकी प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा चढ़ गई थी, ऊपर चली गई थी, तो अब उसमें कुछ करेक्शन ज़रूर होगी। चाहे मेरी नज़र में मार्केट अगर ऊपर भी जा रही हो तो भी इसकी प्राइस में हमें कुछ जो है वो डिफरेंस ज़रूर नज़र आएगा, मतलब ये कि प्राइस इसकी ज़रूर नीचे आएगी। ये वक्त के हिसाब से चलती रहेंगी चीज़ें। Shiba जो है दोस्तों अपनी मार्केट रैंकिंग चेंज कर चुका है और पॉलीगॉन जो है वो थर्टीन्थ नंबर पर आ गया, जबकि Shiba जो है वो इस वक्त हमें फोर्टीन्थ नंबर पर नज़र आ रहा है। ये आपके सामने है। फिफ्टींथ पर दोस्तों C R O crypto dot com का टोकन है और यहाँ पर भी अच्छे खासे पैसे लग चुके हैं। आप देख सकते हैं फोर्टीन बिलियन डॉलर, तकरीबन फिफ्टीन बिलियन डॉलर के करीब यहाँ पर पैसे जो है वो इन्वेस्टमेंट हो चुके हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये देख लेते हैं कि 2021 जो है वो crypto में कैसा रहा। तो आप देखें यहाँ पर volatility ruled crypto market in 2021। आपने देखा कि दोस्तों वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रही 2021 में। bitcoin की प्राइस जो है वो दोस्तों 69,000 डॉलर की हाईएस्ट प्राइस को टच मतलब जाकर कर गई और उसके बाद अगर इसका मतलब लो देख लें तो बहुत ही मतलब ज़्यादा नीचे है। नीचे थोड़ा वो देख लेते हैं इसकी जो डिटेल्स हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं NFT exploded into the mainstream consciousness, China crackdown on crypto this time for real, Coinbase stock went public, El Salvador bought the dip, digital tokens like Solana, Sol and Polygon Matic shot up by multiple of 90 or more in traders in traditional market finally got a Bitcoin ETF. Sort of here's how it all went down. तो ये सब कुछ कैसे हुआ उसकी डिटेल मतलब अलग है। यहाँ पर हमने देखा कि एल सेल्वाडोर ने दोस्तों 2022 में वो दुनिया का पहला मुल्क ऐसा बन गया जिसने bitcoin को एज अ लीगल टेंडर मतलब एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया। इससे पहले किसी भी मुल्क ने ऐसा नहीं किया था, लेकिन यहाँ पर अब एल सल्वाडोर ने ये चीज़ स्टार्ट कर दी। ये क्रेडिट जो है वो 2021 को जाता है। उसके बाद एन मतलब पहले की फिनोमिना है, लेकिन 2021 में एक्सप्लोजन आ गया इनकी जो प्राइस है उसमें आपने देखा कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर पैसा लगा एन में। ये एक नई फिनोमिना हमारे सामने आई। उसके बाद दोस्तों मेटावर्स का जो कॉन्सेप्ट है वो ऑलरेडी चल रहा था, एग्जिस्ट तो कर रहा था, लेकिन उसमें भी एक बूस्टअप हमें देखने को मिल गया 2021 में, जिसकी वजह से हमने देखा कि सैंड की, माना की और डिफरेंट इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स थे, गेमिंग प्रोजेक्ट्स थे, उनकी प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा ऊपर चली गई। उसके बाद दोस्तों शिबा इनु और डॉज कॉइन, दो ऐसे मीम कॉइन जिन्होंने पूरी दुनिया की आंखें खोल के रख दी कि भाई मीम कॉइन भी मेन स्ट्रीम में शामिल हो सकते हैं। इससे पहले मीम कॉइन को शिट कॉइन भी कहा जाता था, या फिर यह है कि उनको कोई अहमियत या हैसियत ही नहीं दी जाती थी। लेकिन इलॉन मस्क ने जैसे ही डॉज कॉइन को सपोर्ट करना शुरू किया तो पहले डॉज कॉइन और उसके बाद शिबा इनु में की जो प्राइस है ये कह लें, उनमें एक एक्सप्लोजन आ गया। यहाँ तक हम कह सकते हैं कि शिबा इनु जो है वो करोड़ों परसेंट मतलब विद इन वन ईयर उसकी प्राइस में सर्जमेंट हमें नज़र आई। तो ये भी क्रेडिट जो है वो 2021 को जाता है, जहां से मीम टोकन्स को जो है वो बहुत ज़्यादा हैसियत मिलने लग गई या ट्रेडर्स जो है वो उसको भी उनको भी सीरियस लेने लग गए। एक चीज़ और दोस्तों यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका ताल्लुक एक्चुअली मेरी नज़र में इलॉन मस्क से है, और वो ये कि इलॉन मस्क ने नॉट ओनली डॉज कॉइन लेकिन bitcoin को पंप करने में भी बड़ा रोल प्ले किया। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखें, जैसे ही उन्होंने जो है ना वो ऐलान किया था कि हम टेस्ला जो है वो bitcoin को एक्सेप्ट करेगी, तो उसके बाद एक अच्छा खासा प्राइस में पंप हुआ था। ठीक इसी तरह उन्होंने डॉज कॉइन के साथ भी किया और मतलब एक ट्वीट आया उनका शिबा इनु के बारे में, तो शिबा इनु की प्राइस बढ़ना जो है वो शुरू हो गई। लेकिन जब शिबा इनु के बारे में उन्होंने एक नेगेटिव कमेंट रिप्लाई किया ट्विटर पर, तो शिबा इनु की प्राइस डाउन नहीं गई। सेम टाइम पर अगर आप देखें कि bitcoin के बारे में जब उन्होंने एक नेगेटिव ट्वीट किया तो bitcoin की प्राइस बहुत ज़्यादा गिर गई थी। लेकिन एक और बात पॉइंट भी है, वो ये कि डॉज कॉइन के बारे में अब वो पॉजिटिव भी ट्वीट करते हैं तो इतना असर जो है वो अब हमें नज़र नहीं आता जितना अर्ली डेज ऑफ द 2021 में हमें नज़र आता था। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। अब ट्रोन फाउंडेशन जो है उन्होंने अलग से जो है वो दोस्तों यहाँ पर तरक्की कर ली है। crypto मेरी नज़र में crypto के लिए 2021 जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर है। मेरा ख्याल यहाँ पर यह भी है कि 2021 में मास एडॉप्शन जो है वो भी बहुत ज़्यादा हुई है as compare to previous years. उसके बाद ये भी एक दोस्तों न्यूज़ आई है जो कि ethereum से रिलेटेड है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Ethereum whales dumping ETH as price slides below 4K data shows. अब मैंने यहाँ पर कल भी आपको कहा था, आज भी मैं आपको कह रहा हूँ कि जो डेटा शो हो रही है, नॉट ओनली डेटा, लेकिन चार्ट जो ethereum का है मेरी नज़र में बड़ा ख़तरनाक नज़र आ रहा है। Ethereum का जो चार्ट है दोस्तों वो हमें ये बता रहा है कि प्राइस ethereum की और भी नीचे जा सकती है, क्योंकि मैंने जो मूविंग एवरेजेस रखी है उस हिसाब से दोस्तों Ethereum as compare to bitcoin या Shiba Inu बहुत ज़्यादा गिरा है। तो देखते हैं आता मतलब आने वाले वक्त में क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकता कि ethereum की जो प्राइस है वो बिल्कुल ऊपर नहीं जाएगी, लेकिन ये न्यूज़ मतलब जो मैंने बात की थी बिल्कुल वैसी ही एक न्यूज़ सामने आई है, इसलिए मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर की है। वैसे ethereum जो है bitcoin के बाद बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टोकन है, इसलिए भी आपके साथ ये न्यूज़ शेयर करना बहुत ज़रूरी थी। Ethereum is having difficulty keeping its richest investors in line as its native token Ether hints at logging more loss, uh, losses in the near term. तो नियर टर्म में ये हो रहा है ethereum के साथ, आप देख रहे हैं कि एक्चुअली यहाँ पर ये भी बात हुई है दोस्तों, एक तो प्रोजेक्ट है matic और दूसरा इम्यूटेबल एक प्रोजेक्ट है जो कि ethereum की ब्लॉकचेन यूज करते हुए लेयर टू का उन्होंने दोस्तों मतलब इन दोनों टोकन ने सोल्यूशन दिया है। Ethereum का जो प्रॉब्लम है कि उसकी फीस बहुत ज़्यादा होती हो जाती है और स्केलिंग बहुत कम है, तो ये सोल्यूशन इन दोनों टोकन्स ने दे दिया है। इसकी वजह से भी पॉसिबल है कि वहां से पैसे निकलकर अब matic में लग रहे हो या इम्यूटेबल में लग रहे हो। इसी तरह से अब शिबेरियम भी हमारे सामने 2022 में आ सकती है। मेरा ख्याल है कि वहां पर भी ethereum से निकलकर पैसे लग सकते हैं 2022 के अर्ली डेज में या फिर in the end of the year. तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर पॉसिबल हैं। अब दोस्तों थोड़ा चार्ट देख लेते हैं। btc का चार्ट आप देखें कि नीचे थोड़ी प्राइस आने के बाद अगेन 48,000 डॉलर को टच कर गई है, जैसे मैंने अर्ली में आपको बताया। लेकिन यहाँ पर मैंने जो मूविंग एवरेज रखी है फिर उसको टच करने के बाद आप देख रहे हैं वहीं पर जो है ना वो मतलब आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं वहीं पर अभी ट्रेड कर रही है। तो प्राइस अगर ऊपर जाती भी है दोस्तों तो मेरा ख्याल है कि यहाँ से एक बार थोड़ी बहुत नीचे ज़रूर आएगी। और नीचे से मुराद या मतलब मेरा ये नहीं है कि यहाँ तक आएगी, फॉर एग्जांपल 45 तक, ठीक है 45 तक मे बी ना आए, लेकिन प्राइस के दोस्तों 46 या 47 तक अगेन आने के चांसेस हैं और उसके बाद प्राइस जो है वो ऊपर जा सकती है। ये मैंने btc का आपको बताया है। Ethereum को आप चेक करें तो उसकी प्राइस में जो इंक्रीजमेंट है बिल्कुल सेम ही दो, दोस्तों आप देख सकते हैं कि bitcoin की तरह ही आई है, लेकिन अपनी मूविंग एवरेज से अभी वो बहुत ज़्यादा दूर है जो कि मैंने रखी हुई है, आप देख सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से यह है कि इसकी प्राइस में भी एक बार मतलब अभी थोड़ा डाउन ट्रेंड आ सकता है। कहाँ तक आ सकता है ये कम से कम, मतलब मैं कम से कम बताता हूँ, ज़्यादा तो मुझे पता नहीं है, लेकिन कम से कम अगेन ये 37 को टच कर सकता है, उसके बाद हो सकता है जंप अप हो जाए इसकी प्राइस में। तो ethereum का ये हाल है, आप देख सकते हैं। और ये जो मूविंग एवरेज जो दोस्तों एक्चुअली होती है ये प्रीवियस डेटा से ही ली जाती है, जाहिर सी बात है मूविंग एवरेजेस बता रही होती हैं कि पीछे क्या हुआ है, किस तरह से प्राइस जो है वो प्राइस ने बिहेव किया है। और उसके बाद दोस्तों ये matic है, आप देख सकते हैं matic की प्राइस कंटिन्यूअसली जो है वो यहाँ से 0.6 वन तक इसकी प्राइस गई थी। उसके बाद दोस्तों ये आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर है matic का चार्ट। matic में आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी प्राइस लास्ट जुलाई 2021 को, मतलब 20 जुलाई को इसकी प्राइस गई थी 0.63 सेंट तक। उसके बाद कंटिन्यूअसली इसकी प्राइस मतलब जो है ना वो चढ़ रही है, ऊपर जा रही है। तो अब यह है कि इसकी प्राइस मेरा ख्याल है कि कार्डानो की तरह कम से कम तीन डॉलर की प्राइस जो है वो एक ये साइकोलॉजिकल मतलब एक रेजिस्टेंस लाइन है, उसको टच करने के बाद फिर कार्डानो की तरह ही नीचे आ सकती है। लेकिन यह है कि ethereum की न्यूज़ इस वक्त अच्छी आ रही है तो मतलब कम से कम ये आप जहन बना लें कि इसकी प्राइस जो है वो तीन डॉलर तक बड़े आराम के साथ जा सकती है। उसके बाद क्या होगा I don't know, वो आने वाला वक्त बताएगा और जैसे ही होगा जो भी होगा मैं आपको वीडियो बनाकर ज़रूर उसके बारे में इन्फॉर्म कर दूंगा। वैसे देखा जाए तो matic में इस वक्त भी आप इन्वेस्टमेंट ज़रूर कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, लेकिन तीन डॉलर तक पहुंचे तो आपको थोड़ा एहतियात करना होगा कि या तो फिर आप सेल आउट करके मार्केट से एग्जिट कर लें या फिर वेट करें, देखें क्या होता है, इसकी प्राइस में करेक्शन आ जाए उसके बाद आप इसको बाय करें। ये मेरी सजेशन है matic के लिए। लेकिन मेरा मेरी सजेशन होती है, डिसीजन आपके दोस्तों होते हैं, आपने तय करना होता है कि आप क्या करेंगे, क्योंकि मैं कोई financial adviser नहीं हूँ। आपने अपने डिसीजन लेने हैं, प्रॉफिट आपका, लॉस आपका और इन्वेस्टमेंट आपकी। I hope so कि दोस्तों ये वीडियो ज़रूर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।